vigypaurushmotionpictures के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। विक्रेता कैसे बने का ये अगला भाग है। आप विक्रेता तब बन पाते हैं जब अपने दिल और दिमाग को इसमें लगाते हैं। ये साधारण चीज़ नहीं है, असाधारण चीज़ है और इसमें दिल और दिमाग की दोनों की ज़रूरत है। आज हम इसी पे चर्चा करेंगे कि दिल और दिमाग क्या है, इससे हम क्या कर सकते हैं, इसकी क्षमता क्या है और कैसे हम विक्रेता, उत्पादक, वित्तपोषक, निवेशक और पूंजीपति बन सकते हैं अपने दिल और दिमाग का प्रयोग करके। तो प्रकृति ने हर व्यक्ति को दिल दिया है और दिमाग दिया है, लेकिन या तो हम दिल का प्रयोग करते हैं या दिमाग का प्रयोग करते हैं। दोनों का शायद ही कभी एक साथ प्रयोग करें। और दिल के रूप में दिमाग का प्रयोग करना और दिमाग के रूप में दिल का प्रयोग करना तो शायद ही कोई जानता हो। लेकिन आज हम इस पर विशेष रूप से चर्चा करेंगे, आपको बताएंगे कि आप इसका प्रयोग कैसे करके अपना जीवन बदल सकते हैं। तो दिल के प्रयोग करने वाले मात्र दो कार्य करना जानते हैं। कौन कौन सा? या तो वो सृजन करते हैं या तो वो विध्वंस करते हैं। यानी सृजन माने कोई चीज बनाते हैं और विध्वंस माने कोई चीज विनाश करते हैं। दिल का प्रयोग करने वाले केवल दो कार्य जानते हैं, या तो किसी चीज को बनाना या किसी चीज को बिगाड़ना। ये लोग या तो प्यार करते हैं या नफरत करते हैं। जब प्यार करते हैं तो उससे किसी चीज का सृजन होता है, रचना होती है, बनता है कोई चीज। और जब नफरत करते हैं तो उससे विध्वंस होता है, विनाश होता है, नाश होता है। यह हमारे आपके दिल की मूल प्रवृत्ति है और यह हमारी जवानी तक अपने चरम पर रहती है।
यदि व्यक्ति को शिक्षित ना किया जाए तो यह पूरी उम्र तक या तो केवल सृजन करेगा या तो केवल विध्वंस करेगा। आदमी का दिल 40 साल की उम्र तक जवान रहता है, उसके बाद वह बूढ़ा होने लगता है। 40 साल माने प्रौढ़ावस्था तक हो सकता है, दो चार साल इधर उधर हो सकता है। और आदमी का दिमाग 18 साल की उम्र में पैदा होता है और उसके जवान होने की कोई सीमा नहीं होती है और ना ही वह कभी बूढ़ा होता है। इतना ही नहीं, वह मृत्यु पर्यंत पर्यंत तक जवान रहता है और मरते वक्त भी अपने बच्चों को कुछ न कुछ सिखाता रहता है और मरते वक्त वह अपने बच्चों को कुछ न कुछ शिक्षा दे के मरता है। मृत्यु के नज़दीक आने के बाद भी अपने बच्चों को कुछ न कुछ शिक्षा देता है। यह है दिमाग, ताकि वह अपने भविष्य को संवार सकें। हमारे दिल के कार्य करने की एक सीमा है। यह किसी चीज को कार्य करते समय स्पर्श करके रखती है, छोड़ नहीं सकती। दिल की यही एक बात है कि वह किसी कार्य को करते हुए उसका स्पर्श जरूरी है। अगर वह स्पर्श में है तो वह दिल का कार्य है, लेकिन स्पर्श नहीं है तो वह दिमाग का कार्य है। दिमाग के लिए यह आवश्यक नहीं है कि कोई चीज स्पर्श में हो, वह इसे इशारे से भी कर सकता है, निर्देश से भी कर सकता है, आदेश से भी कर सकता है, या यूँ कह लीजिए कि इशारे, निर्देश और आदेश से ही वो सब कुछ करता है। दिल हमेशा अपने आसपास के माहौल को ही प्रभावित करता है, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन दिमाग अपने आसपास ही नहीं, दूर दराज के माहौल तक को भी प्रभावित करता है। इतना ही नहीं, वो ना जाने कितनी पीढ़ियों तक को भी प्रभावित करता है। इतना ही नहीं, चंदा, सूरज, तारे, ब्रह्मांड भी दिमाग की पहुंच के बाहर नहीं है।
आज हम चंद्रमा, सूरज, मंगल, बृहस्पति, शनि से भी आगे हीलियोस्फीयर तक वायजरान को भेज चुके हैं। तो दिमाग की सीमा कितनी है? अनंत सीमा है। लेकिन जब इसका आप प्रयोग करेंगे तब ना। हम अपने प्राचीन ग्रंथों में एक चिराग की चर्चा पाते हैं। वो चिराग क्या है? अलादीन का चिराग। और एक अन्य बोतल की भी चर्चा पाते हैं। वो क्या है? बालादीन की बोतल। ये दोनों क्या हैं? आज हम इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। तो अलादीन का चिराग क्या है? एक कोई अलादीन का व्यक्ति होता है, वह अपनी परिस्थितियों से परेशान होता है, थक हार कर वह कहीं जा रहा होता है तो उसे रास्ते में एक चिराग मिलता है। उस पर गंदगी रहती है तो उसको जब वो साफ करता है, रगड़ता है, तो उसमें से एक जिन्न बाहर आ जाता है और जिन्न कहता है, हुक्म करो मेरे आका। तो अलादीन पहले तो डर जाता है, लेकिन बाद में देखता है कि वो बार बार कह रहा है हुक्म करो मेरे आका, तो कहने में क्या फ़र्क है, कुछ कह दें। तो वो अपनी इच्छा जाहिर करता है और जिन्न उसको तुरंत पूरा करता है। और तुरंत पूरा करने के बाद वह फिर उसी आला चिराग में घुस जाता है। तो अलादीन को जब भी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है तो वही चिराग रगड़ता है, और चिराग रगड़ता है तो उसमें से जिन्न निकलता है। वो कहता है हुक्म करो मेरे आका, तो अलादीन हुक्म करता है और जिन्न उसकी इच्छा पूरी करके फिर से चिराग में घुस जाता है। ये तो हुआ अलादीन का चिराग। दूसरा है बालादीन की बोतल। ये क्या है? बालादीन भी परिस्थितियों से परेशान था, हैरान था। एक दिन कहीं थक हार के जा रहा था तो रास्ते में उसे एक बोतल मिली। देखा उसने, अरे ये इतनी साफ सुथरी तो नहीं है, लेकिन इसके अंदर भी तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। वो करता क्या है, उसकी ढक्कन खोलता है। जब ढक्कन खोलता है तो उससे में उसमें से भी जिन्न निकलता है और जिन्न भी कहता है हुक्म करो मेरे आका।
अच्छा लगा बालादीन को भी, उसने हुक्म किया, तुरंत पूरा हो गया। फिर दोबारा कहा, हुक्म करो मेरे आका। फिर और कहा उसने, उसको भी पूरा किया। तो अलादीन वाले चिराग के साथ तो प्रॉब्लम नहीं थी, जिन्न याद निकलता था, उसकी इच्छा पूरी करके वो फिर उस चिराग में घुस जाता था। लेकिन बाला वाल, बालादीन वाले चिराग, सॉरी, बालादीन वाले बोतल के जिन्न में एक समस्या थी। वो क्या थी कि अगर जैसे ही काम खत्म होगा, बालादीन उसे कोई काम नहीं सौंपेगा, वो बालादीन को ही खा लेगा। बालादीन के लिए बड़ी समस्या हुई, अब क्या किया जाए? तो जो काम कहता हूँ साला तुरंत पूरा कर देता है, और तुरंत पूर्णे, पूरा करने के बाद ही मुझको खाने के लिए दौड़ता है। तो आदमी का दिमाग भी कम खुरापाती नहीं होता है। बालादीन ने क्या किया, उससे कहा कि जाओ एक बांस काट के लाओ। जिन तुरंत बांस काट के लाया, कहा इसको गाड़ो, गाड़ दिया। उसके बाद कहा इस पे तब तक चढ़ो उतरो जब तक मैं तुझे तुझे दूसरा कोई काम नहीं सौंपता। लो, उसमें लग गया वो। तो जब जरूरत पड़ती बालादीन को तो उसको बुला लेता, नहीं तो उसी पे चढ़ता उतरता, उसे काम भी मिल गया। तो यह तो रही अलादीन और बालादीन की कहानी, जिनके पास एक एक जिन्न तो थे, लेकिन दोनों जिन्नों की शर्तें अलग थी। लेकिन यदि मैं आपसे यह कहूं कि आपके पास दोनों जिन्न हैं, या हर व्यक्ति के पास ये दोनों जिन्न हैं, लेकिन वे उसके विषय में जानते नहीं हैं, और यदि जानते हैं तो उसका प्रयोग ही नहीं करते हैं, तो आप क्या कहेंगे कि यार मुझे ही बेवकूफ़ बनाना था, इतना समझाने के बाद मैं ही बचा था कि आपको बेवकूफ़ बनाऊं। जी नहीं, मैं जान रहा हूं आप उन दोनों जिन्नों के विषय में नहीं जानते हैं, क्योंकि यदि आप जानते तो उनका प्रयोग अवश्य करते, और इन दोनों जिन्नों के रहते कभी भी आप लाचारी, भूखमरी, गरीबी में न जीते और ना ही किसी को जीने देते। तो आप आज यह जान लीजिए कि आपके पास जो पहला जिन्न है वह है दिल, जिसे हम बालादीन की बोतल का जिन्न कह सकते हैं।
जिसके दिल में जो बैठ जाती है ना, तो उसे सोते जागते कभी भी चैन नहीं मिलता है। और दिल को अगर हम हृदय मान लें तो वो कभी बंद होता है क्या? पूरा जीवन चलता रहता है। अगर वो जिस दिन ना चले उस दिन आदमी को की मृत्यु हो जाती है। उसी तरह दिल में जो बात बैठ जाती है वो जब तक पूरा नहीं होती है तब तक आदमी काम में लगा रहता है। जिस दिन वो पूरा हो जाती है उसके बाद दूसरा काम मिल जाता है, दूसरे के बाद तीसरा काम, तीसरे के बाद चौथा काम, जिंदगी भर यही चलता रहता है। तो आपके पास आपका जिन्न कौन है? बालादीन की बोतल वाला जिन्न आपका कौन सा है? दिल है। कभी आपने सोचा? दूसरा भी आपके पास है अलादीन का चिराग, और वो है आपका दिमाग, जिसे हम अलादीन का चिराग भी कह सकते हैं। दिल कभी सोता नहीं है और दिमाग कभी जागता नहीं है। यही इसकी समस्या है। जैसे ही आप इसे कोई काम सौंपोगे उसको पूरा करेगा और सो जाएगा। फिर दूसरे काम में इसको जगा के लगाना होता है। ये वो काम भी इसको चुटकियों में पूरा करता है दिमाग, उसके बाद फिर सो जाता है। तो टारगेट देता है दिमाग, करता है दिल। दिमाग का काम केवल टारगेट देना है और कैसे करना है वो दिल का काम है। तो अब जब आपने जान लिया कि हमारा दिल और हमारा दिमाग हमारी हर इच्छा पूरी कर सकते हैं, ये दोनों जिन्न हैं, तो आप इन दोनों को रगड़ते क्यों नहीं? संसार में जिसका ही दिल और दिमाग काम करना प्रारंभ किया है, समझो वही आगे निकला है, अन्यथा तो नरक में पड़े आज भी आपको लोग लाखों करोड़ों में मिल जाएंगे। यदि मेरा यह विचार आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और आपको लगे कि ये जानकारी दूसरों तक जानी चाहिए तो शेयर करिए। धन्यवाद।